Welcome to MLT lab. इस वीडियो में हम लोग जानेंगे total protein blood test यानी कि serum protein test के बारे में। इसके अंदर हम जानेंगे serum albumin test, serum globulin test और a/g ratio के बारे में। इसका यूज, प्राइस, नॉर्मल रेंज और रिपोर्ट कैसे समझना है, ये सब चीज़ें हम लोग जानेंगे। पहले हम लोग जानते हैं कि albumin और ग्लोबुलिन क्या होता है। जो albumin होता है, ग्लोबुलिन और फाइब्रिनोजन जो होता है, ये ये मेजर प्रोटीन्स होता है जो हमारे ब्लड में मौजूद है, यानी कि इसको जो है प्लाज्मा प्रोटीन या ब्लड प्रोटीन भी बोलते हैं, जो लीवर द्वारा बनता है। यानी कि जो albumin, ग्लोबुलिन और फाइब्रिनोजन होता है, वो जो प्रोटीन है वो हमारे लीवर द्वारा बनता है, यानी कि लीवर में बनता है। जो albumin का जो मात्रा होता है वो सबसे ज़्यादा होता है प्रोटीन में, यानी कि ब्लड प्रोटीन जितने भी होते हैं उसमें albumin का मात्रा सबसे ज़्यादा होता है, फिर ग्लोबुलिन होता है, फिर फाइब्रिनोजन होता है। तो albumin का काम क्या होता है, यानी कि प्रोटीन्स का काम का काम होता है कि ये हमारे ब्लड स्ट्रीम में यानी कि ब्लड में डिजॉल्व होने के बाद ये एंजाइम्स, हार्मोन, विटामिन, मिनरल्स जो और भी न्यूट्रिशन होता है उसको ये बाइंड करके एक टिश्यू से दूसरे टिश्यू यानी एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन तक ले जाने का काम करता है और हमारे जो बॉडी के अंदर जो बॉडी फ्लूइड्स होता है उसको वो मेंटेन करके रखता है। लीकेज आउट, ये लीकेज आउट होने से बचाता है, यानी कि जो ब्लड स्ट्रीम से टिश्यू में जो है बॉडी फ्लूइड्स को नहीं जाने देर में। तो मेनली जो है total protein, albumin, globulin जो होता है वो अगर एबनॉर्मल हो तो किडनी डिजीज या लीवर डिजीज का इंडिकेशन हमें मिलता है। तो जो total protein blood test होता है, तो total protein तो होता ही है, तो उसके अंदर और भी टेस्ट होता है। total protein के अलावा albumin भी होता है और ग्लोबुलिन और a/g ratio जो है ब्लड टेस्ट करते हैं कि हमारे ब्लड के अंदर ये अमाउंट इसका कितना है, albumin, ग्लोबुलिन और a/g ratio का कितना वैल्यू होता है। बेसिकली जो ये जो टेस्ट होता है total protein, albumin, globulin, ये जो लीवर फंक्शन टेस्ट का ही पार्ट होता है, यानी कि लीवर फंक्शन टेस्ट के अंदर ऑलरेडी ये टेस्ट इंक्लूडेड होता है, अलग से कराने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन चूँकि जो है हमें अगर पूरा लीवर फंक्शन टेस्ट का नहीं चाहिए क्योंकि इसका कॉस्ट नौ सौ रुपये होता है लीवर फंक्शन टेस्ट का, आठ सौ से नौ सौ रुपये, और इसका जो कॉस्ट है वो डेढ़ सौ से दो सौ रुपये तक में हो जाएगा। तो अगर डॉक्टर को लगता है कि सिर्फ हमें प्रोटीन की ज़रूरत है तो सिर्फ protein test अलग से करवाते हैं। वैसे ये लीवर फंक्शन टेस्ट के अंदर ऑलरेडी ये टेस्ट होता है। तो इसके लिए जो है ब्लड सैंपल की जरूरत पड़ती है, यानी कि फास्टिंग से ब्लड सैंपल की जरूरत नहीं पड़ती है, आप दिन में कभी भी सैंपल करा सकते हैं। सीरम सैंपल लेते हैं एस एस टी ट्यूब में, नो नीड फास्टिंग सैंपल। उसके बाद इसका जो प्राइस होता है वो डेढ़ सौ से दो सौ रुपये होता है। total protein, albumin, ग्लोबुलिन को मिला के देखें तो दो सौ से ढाई सौ रुपये तक होता है। लैब टू लैब चेंज हो सकता है इसका प्राइस। नॉर्मल रेंज की यदि हम बात करें तो total protein का जो नॉर्मल रेंज होता है वो सिक्स पॉइंट फाइव से एट पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े छः से साढ़े आठ जो है ग्राम्स पर डीएल हमारे ब्लड के अंदर जो होना चाहिए total protein. तो total protein का मतलब हुआ कि albumin और plus globulin, total protein means albumin और प्लस ग्लोबुलिन, ये हो गया हमारा total protein, ठीक है।
जो albumin का वैल्यू होता है जिसमें से वो 3.5 से 5.5 होता है। तो total protein में से जो है आप albumin जो है आप घटा दी घटा दो तो जितना बचेगा उतना ग्लोबुलिन्स बचेगा। तो ग्लोबुलिन्स का जो नॉर्मल रेंज होता है 2.5 से 3.5 होता है। और a/g ratio का मतलब होगा कि albumin और ग्लोबुलिन का रेशियो कितना है, तो इसको आप डिवाइड कर दो तो वो होता है हमारा a/g ratio, यानी कि 1.5 से 2.5 तक हमारा होना चाहिए हमारा नॉर्मल रेंज। यदि नॉर्मल से ज़्यादा या कम है तो कई सारे बीमारी हो सकती है। जैसे अगर मान लीजिए नॉर्मल से ज़्यादा है, हाई है, तो ये जो हमारा लीवर disease, किडनी disease या कोई इन्फेक्शन या माल न्यूट्रिशन या इन्फ्लामेटरी बॉल disease या थायराइड disease का इंडिकेशन मिल सकता है। लेकिन यदि लो है तो लो जो है बहुत सारे केसेस में हो जाते हैं लो। जैसे कि, कि अगर जो है ब्लड के अंदर यदि albumin low हो जाता है, इसका मतलब डिहाइड्रेशन है। डिहाइड्रेशन की वजह से भी लो हो जाती है, जैसे डायरिया हो गया, वोमिटिंग हो गया, इसकी वजह से जो डिहाइड्रेशन हो जाता है इसमें भी albumin जो है वो लो कम हो जाता है। किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शियस disease जैसे हेपाटाइटिस हो गया, बी सी हो गया, एच I V AIDS हो गया, तो इन सब केसों में जो है लो हो जाता है। और कौन कौन से सिम्टम्स में doctor को लगता है कि प्रोटीन लो हो गया जिसकी वजह से टेस्ट करवाया जाता है, तो यदि अगर किसी व्यक्ति को बॉडी में स्वेलिंग है, जैसे खासकर हाथ और पैरों में या बॉडी किसी भी हिस्से में अगर किसी प्रकार का स्वेलिंग है जिसको एडिमा बोलते हैं, तो उस केस में जो है ये टेस्ट करवाया जाता है, क्योंकि उस केस में जो है जो इसका जो वैल्यू होता है वो कम हो जाता है। अगर बॉडी में स्वेलिंग है इसका मतलब जो आपका albumin कम हो गया। albumin कम होने से क्या होता है कि हमारा जो ब्लड के अंदर जो बॉडी फ्लूइड्स होता है वो टिश्यू में आ जा रहा है, जिसकी वजह से स्वेलिंग हो जा रहा है। उसके बाद ये स्किन जो आपका डैमेज हो रहा है, रफ स्किन हो रहा है, हेयर लॉस हो रहा है, या जॉन्डिस, लीवर disease में जॉन्डिस हो गया है, जॉन्डिस लाइक सिम्टम्स जैसे स्किन पीला होना, पेशाब पीला होना, तो ये सब केस में जैसे भूख नहीं लगना या heart beat, diarrhoea, vomiting, dehydration, इन सब केसों में जो है serum protein test करवाया जाता है। तो मेनली जो serum protein test का वैल्यू यदि कम है तो इसका मतलब आपको लीवर disease, किडनी disease है, डिहाइड्रेशन वगैरह है, आपके अंदर जो albumin की कमी की वजह से आपका जो है स्वेलिंग वगैरह होता है, हो जाता है albumin की कमी से। और टोटल a/g ratio भी वही होता है कि हमारा सिरोसिस वगैरह को इंडिकेट करता है, लीवर सिरोसिस वगैरह हो गया, किडनी disease, हेपेटाइटिस हो गया, जॉन्डिस हो गया, तो इन सब ट्यूमर के केस में हो जाता है। और यदि बढ़ जा गया तो थायराइड, ल्यूकेमिया, इन सब केसों में जो है a/g ratio.